Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। राधे राधे, नमस्ते। दुआ करता हूँ आप अपनी जिंदगी में पॉजिटिव रहने की कोशिश करते होंगे और आगे बढ़ने की कोशिश जरूर करते होंगे। लव लाइफ में अगर आपके कुछ भी प्रॉब्लम चल रही है, जैसे कि no contact सिचुएशन में आप फंसे हुए हो या फिर आपके पर्सन आपसे सेपरेट है, अभी आपको इग्नोर कर रहे हैं, आपको पता नहीं चलता है कि इस रिश्ते में आपको रुकना चाहिए, पर्सन का वेट करना चाहिए, क्योंकि पर्सन पहले हो सकता है कि आपसे बहुत अच्छा प्यार करते थे, बहुत अच्छा रिश्ता था, लेकिन अभी रिश्ता बिगड़ गया या और किसी टाइप का रिश्ता है, क्योंकि यहाँ पर हम सिंगल्स के लिए रीडिंग करते हैं, मैरिड लोग हैं उनके लिए रीडिंग करते हैं, साथ ही साथ और किसी टाइप का रिश्ता जेंडर स्पेसिफिक भी नहीं है और जनरल रीडिंग होता है। तो इसमें आपकी एनर्जी कनेक्ट भी हो सकती है, नहीं भी हो सकती है, क्योंकि जनरल रीडिंग है। जो भी रेजोनेट होता है वो लीजिए, क्लेम कीजिए, बाकी का छोड़ दीजिए। अपना पर्सनल रीडिंग समझकर अपने ऊपर लेने की कोशिश मत कीजिए। पर्सनल रीडिंग अगर आपको लेना है, डिटेल में जानना है अपने बारे में एक्यूरेटली, तो आप मुझसे पर्सनल रीडिंग भी ले सकते हैं, बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन के ऊपर है, सिर्फ और सिर्फ आपको मैसेज ही करना है, कॉल मत कीजिएगा। चलिए जल्दी से अपने पार्टनर को याद कीजिए। सबसे पहले हम लव ऑरेकल डेक से जानने की कोशिश करेंगे कि आज उनकी current feelings और इमोशंस क्या है आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर। सिंगल्स, मैरिड, अगर आप अपने बॉयफ्रेंड के लिए देखना चाहते हैं या फिर अपनी गर्लफ्रेंड, अपने हस्बैंड, वाइफ, आपके क्रश हो सकते हैं और किसी भी टाइप का आपका प्यार हो सकता है, ऑफिस में प्यार हो गया या कॉलेज कॉलेज लव है, या फिर आप बिजनेस पार्टनर्स हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है, डिवोर्सी है और सेकेंड मैरिज के बारे में सोच रहे हैं, ये सभी टॉपिक्स यहाँ पर कवर हो जाते हैं। जिस भी रिश्ते में आप हैं, आपकी एनर्जी जरूर आपको कुछ ना कुछ गाइडेंस देने की कोशिश करेंगे। एंजल्स मुझे प्लीज बताएं, एंजल्स एंड universe मुझे प्लीज गाइड करें, मुझे बताएं जितने भी व्यूवर्स अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं, उनकी क्रश, उनके पर्सन, उनके पार्टनर आज क्या सोच रहे हैं, फ्यूचर एनर्जी क्या होगी। ये एनर्जी जो है नेक्स्ट फाइव डेज के लिए हम चेकआउट करेंगे। नेक्स्ट फाइव डेज यानी कि अगले पांच दिन में क्या बदलाव आ रहा है आपकी जिंदगी में। Missed opportunity, I didn't act when I should have, यानी कि पर्सन को लगता है ना कि सही समय पर सही एक्शन या सही डिसीजन ना लेने की वजह से गलतियां हो गई है। ऐसा पर्सन आपके पार्टनर सोच रहे हैं कि मिस्ड हो गया। उस वक्त अगर वो आपके साथ नहीं छोड़ते, उस वक्त अगर आपकी बात मान लेते, उस वक्त हो सकता है कि सगाई हुई थी तोड़ना नहीं देते, या शादीशुदा जिंदगी है आपसे डिवोर्स ना लेते या डिवोर्स लेने की बात ना करते, ये सब चीजें कहीं ना कहीं जो भी मिस्टेक्स है आपके पार्टनर की, उसे वो रियलाइज कर रहे हैं।
अगर ब्रेकअप किया है तो उस बारे में वो पछता रहे, अगर आपको no contact सिचुएशन दिया है तो उस बात को लेकर पछता रहे, कहीं ना कहीं अपनी मिस्टेक को लेकर बहुत ज्यादा पछता रहे कि काश कि मैंने ऐसा किया ही नहीं होता तो ये सब प्रॉब्लम्स ना होती, ऐसा वो खुद को कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि जिम्मेदार ठहरा रहे। टाइम पर्सन कहीं ना कहीं डरते हैं कि समय बहुत फास्ट चला जा रहा है और अगर वो अपनी जिंदगी जीना चाहते हैं तो अभी इस वक्त आप ये नहीं सोच सकते कि पांच साल के बाद मुझे शादी करनी है, पांच साल के बाद मुझे बच्चे होंगे, पांच साल के बाद लव लाइफ में देखूंगा, अभी मुझे पैसे कमाने हैं। तो जिंदगी आपके लिए नहीं रुकती, टाइम आपके लिए नहीं रुकता है। जो भी करना है आपको अपनी लाइफ एंजॉय करनी है तो अभी इसी वक्त, कल और परसों और अगले साल ये सब नहीं होता है, किसी की कोई भी गारंटी नहीं होती है। तो अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं, सच्ची मोहब्बत, तो उसका साथ मत छोड़िए। ये, यही इस पर्सन को भी लगता है कि सच्ची मोहब्बत उन्होंने खो दी है, अगर आपसे प्यार था तो उन्होंने खो दिया है और कहीं ना कहीं अभी टाइम बहुत हो चुका है। no contact सिचुएशन है तो कहीं ना कहीं उनको लगता है कि गलती हो गई और अभी क्विकली ये पर्सन को कुछ ना कुछ एक्शन लेना होगा आपके सपोर्ट में, आपकी फेवर में। कहीं ना कहीं ये पर्सन अगर दूर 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 रह रहे थे, अभी इनको ऐसा लगता है ना कि टाइम बहुत जल्दी जा रहा है, मुझे वापस जाना है। तो नेक्स्ट फाइव डेज में मुझे ऐसा लगता है कि आपकी जिंदगी में बहुत सारी पॉजिटिविटी आ रही है क्योंकि पर्सन खुद पॉजिटिव हो रहे। आपके जो पार्टनर है बहुत ज्यादा सोच रहे हैं आपको लेकर कि इस रिश्ते में उन्होंने गलतियां की हैं और सुधारे, सुधारेगा कौन उस गलतियों को, तो खुद ही सुधारना चाहते हैं क्योंकि गलती उनकी है, डिसीजन उनका था आपका साथ छोड़ना, आपको ब्लॉक करना या फिर आपको इग्नोर करना। लेकिन क्या होता है ना, आप, आपकी तकदीर में अगर लिखा है उस पर्सन का साथ, आज नहीं तो कल वो वापस लौट कर आना ही है, क्योंकि उनके लिए और कोई लिखा ही नहीं है। भले वो यहाँ वहां मुंह मार सकते हैं या यहाँ वहां किसी के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड कर सकते हैं, डेट पर जा सकते हैं, लेकिन कोई जिंदगी भर साथ उनका नहीं देगा। तो कहीं ना कहीं अगर आप जिंदगी भर का सपोर्ट चाहते हैं, क्योंकि सपोर्ट तो चाहिए आपको जिंदगी में, कोई आपकी, आपका सहारा होना चाहिए, आपके साथ कोई होना चाहिए जिसके साथ आप सुख दुख में आपके साथ खड़ा रहेगा या हर चीज आप किसी के साथ शेयर करें, ऐसा अपना कोई होना चाहिए, ऐसा आपको लगता है। और पर्सन को अभी ये लगता है, आपको पहले से लग रहा था लेकिन आपके बात को नहीं समझ रहे थे आपके पार्टनर, और अभी उनको लगता है कि टाइम बहुत जा रहा है। और कार्ड्स लेंगे कुछ। Unfinished business, we still have things to resolve and discuss. यानी कि अभी उनको लगता है कि डिस्कस करना चाहिए। हो सकता है कि पहले आपने उनको आपकी, आपने अपनी तरफ से कोशिश की थी कि चलो बैठकर बात करते हैं, सॉर्ट आउट करते हैं, अचानक मेरे से रिश्ता मत तोड़ो, अगर तुमको कुछ भी मेरे साथ, मेरे बारे में तुमको सोच रहे हो या मेरे, मेरे बारे में ऐसी कुछ बातें लेकर तुम बैठे हो या बैठी हो तो आकर बात करो। कहीं पर रेस्टोरेंट पर जाते हैं, किसी कैफे में जाकर थोड़ा टाइम स्पेंड करते हैं, एटलीस्ट दिल को सुकून तो मिलेगा। ये आपकी ख्वाहिश, मुझे लगता है कि पर्सन ने हमेशा आपको इनकार ही किया है कि नहीं मुझे बात नहीं करना है, और दिल ही दिल में वो बातें रखी है। तो अभी वो मुझे लगता है कि अनफिनिश्ड बिजनेस ये कहता है ना कि जैसे कि सॉल्व करना है, जो भी दिक्कतें हैं उनके बारे में आपको क्या लगता है प्रॉब्लम्स, या आपके बारे में वो क्या सोचते हैं, वो एक दूसरे को बताकर सॉर्ट आउट करना चाहते हैं, फिनिश करना चाहते हैं। मतलब पर्सन का टेंशन बढ़ रहा है इसलिए वो खत्म करना चाहते हैं। यहाँ पर मुझे यही लगता है कि पर्सन बहुत ज्यादा टेंशन में है और वो आपके साथ रिश्ता ठीक करना चाहते हैं। I mess up the good things in my life. अभी एहसास हो रहा है इस पर्सन को कि आप सही थे, आपकी बातें सही थे, आप एक परफेक्ट लाइफ पार्टनर हो सकते हो, ये अभी उनको लगता है। और उन्होंने मैसअप किया, सब जैसे कि बर्बाद कर दिया, अपनी, जैसे कहते हैं ना कि मेरी खुशियों का गला घोट दिया, उस टाइप की सिचुएशन। यानी कि आपके साथ खुशी थी लेकिन पर्सन देख ही नहीं पाए, उस वक्त अंधे थे या किसी और के प्यार में अंधे हुए हो गए थे और आपका प्यार उनको नजर नहीं आ रहा था, और अभी जब आप नहीं हो तो उनको बहुत याद आ रही और वो सब कुछ ठीक करना चाहते हैं। लेकिन जैसे हम कहते हैं ना कि वक्त किसी के लिए नहीं रुकता है, तो सेम सिचुएशन यहाँ पर वक्त नहीं रुका इस पर्सन के लिए, वक्त बहुत चला गया और सही वक्त पर सही डिसीजन लेने वाला इंसान सक्सेसफुल होता है या खुश रहता है। इस पर्सन ने मुझे लगता है कि सही वक्त पर आ, आपकी साइड में, आपकी फेवर में कुछ भी डिसीजन नहीं लिया और कहीं ना कहीं आपको परेशान ही किया है, तो ये खुद भी परेशान हुए हैं। फिर से मिस्टेक्स का कार्ड आ गया है कि पर्सन ऐसा लगता है ना कि अगर कुछ होता, जैसे कि हम लैपटॉप में या कंप्यूटर पर या मोबाइल में जाते हैं कि कुछ या ड्राफ्ट हम टाइप करते हैं, कुछ मिस्टेक हो गई तो पीछे जाकर हम उसको ठीक कर सकते हैं। लेकिन लाइफ में जो हो गया सो हो गया। कल जो हमारी मिस्टेक हो गई उसे कैसे ठीक करें? कल अगर किसी के साथ मेरा झगड़ा हो गया तो मैं उसे ठीक नहीं करता, हो गया सो हो गया। लेकिन फिर भी पार्टनर को ऐसा लगता है कि अगर ऐसा कुछ होता, अगर भगवान ने ऐसा कुछ मौका दिया होता इंसान को कि पिछले दिन जाकर तुम अपनी मिस्टेक्स ठीक करो या जो गलतियां की हैं, गलत सोचा है उसे ठीक करो, अपना कर्मा ठीक करो, तो ये नहीं हो सकता। इसलिए आपको हर कदम, जैसे मैं, मैं रीडिंग्स में बहुत बार कहता हूं कि एक आपका गलत कदम और सब कुछ खत्म।
तो कभी कभार क्या होता है, राहु की दशा होती है, केतु की दशा होती है और कभी कभार शनि की दशा होती है, तो ये आपसे कुछ ना कुछ ऐसे करवाते हैं, ये दशा के कारण हो जाती है आपसे गलतियां या ऐसे डिसीजंस आप ले जाते हो जहां पर आप फंसते हो और आपको धोखे मिलते हैं। तो यहाँ पर यही है कि पर्सन कहीं ना कहीं मिस्टेक्स अपनी एक्सेप्ट कर रहे हैं, मान रहे हैं कि हाँ मेरी गलती है और वो ठीक भी करना चाहते हैं, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि गलती तो हो गई, आपका दिल तो तोड़कर चले गए। अभी ये यही कर सकते हैं कि आपसे माफी मांग सकते हैं और रिश्ते में आगे वो मिस्टेक्स ना करें, इसकी वो खबरदारी ले सकते हैं, बस इतना ही कर सकते हैं। और देखते हैं कुछ है तो यहाँ पर कार्ड्स आपके लिए क्या मैसेजेस, उसके बाद दूसरे tarot कार्ड डेक से देख लेंगे कि क्या मैसेजेस आपके लिए आ रहे हैं। Secrets, I haven't told you everything, यानी कि पर्सन ने कुछ छुपाए चीजें आपसे हो सकती हैं, नहीं भी हो सकती है। तो अगर उन्होंने कुछ छुपाई है आपसे, कुछ सीक्रेट अपने पास्ट को लेकर, अपने रिलेशनशिप्स को लेकर, तो ये आपको बताने वाले हैं। यानी कि जिस रिश्ते में सब कुछ आ, होता है ना, ट्रांसपेरेंसी होती है कि कुछ भी हिडन नहीं है। हिडन अगर है तो फिर आप डर डर के जिंदगी जीते हो, लेकिन जो भी आपके दिल में है आप कह देते हो कि ऐसा मेरा था या इसके साथ मेरा रिश्ता था टूट गया, या मेरी सगाई हुई थी टूट गई, मैं डिवोर्सी हूँ, जो आप साफ दिल से आप कह देते हो, बाद में वो सामने वाला आपको एक्सेप्ट करे ना करे उसकी मर्जी, लेकिन आपके दिल में कोई बोझ नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर पार्टनर के दिल में बोझ मुझे दिखाई देता है कि कुछ सीक्रेट्स हैं, कुछ चीजें हैं जो कि आपको पता नहीं है शायद उनके बारे में, वो और वो उनको बोझ लगता है कि बताना चाहिए, जल्दी से जल्दी बताना चाहिए। और उनको वो क्या होता है ना, जब आप गलतियां करते हैं या कोई आप पाप करते हो, कोई गलती कोई मिस्टेक करते हो, तो कहीं ना कहीं आपको अपनी मान लेनी चाहिए कि मेरे से ये गलती हो गई, क्या तुम मुझे माफ कर सकते हो? क्योंकि माफी मांगने वाला आ, क्या कहते हैं उसे, माफ करने वाला सबसे बड़ा होता है। यहाँ पर मुझे पर्सन का ईगो एटीट्यूड खत्म होकर वो कहीं ना कहीं आपको लेकर सीरियस होते हुए नजर आते हैं मुझे। New chapter, I am trying to move on, यानी कि इस कार्ड के मीनिंग्स बहुत होते हैं। अभी ट्राइंग टू मूव ऑन यानी कि मूव ऑन विथ यू, यानी कि आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, न्यू चैप्टर में आगे बढ़ना चाहते हैं आपके साथ। या फिर अगर आपने आगे बढ़ने की कोशिश की है तो ये पर्सन कहना चाहते हैं कि मेरे लिए रुक जाओ, हम दोनों मिलकर आगे बढ़ते हैं, ऐसे मुझे छोड़कर मत जाओ, ये हो सकता है। न्यू चैप्टर आपकी जिंदगी में शुरू होने जा रहा है और मुझे ऐसा लगता है ना कि आपको मूव ऑन करना चाहिए, क्योंकि मूव ऑन इस चीजों से करना चाहिए जो कि तकलीफ देकर आपको गई है, जो बातें आपको पार्टनर की वजह से तकलीफ देकर गई, या आपके रिश्ते में जो गलतियां आपसे हुई, आपके पार्टनर से हुई, वो गलतियां लेकर आप बैठोगे कि उसने मुझे ऐसा किया था इसलिए मुझे वो नहीं चाहिए। हो सकता है कि अभी वो बदल गए हैं, अभी वो आपको बेहतर बेहतर तरीके से खुश रख सकते हैं, तो आपको बिलीव तो थोड़ा सा करना होगा, विश्वास थोड़ा सा रखना ही होगा, तभी चीजें ठीक होंगी। आप पास्ट में अटके रहोगे कि ऐसा हुआ था इसलिए मुझे नहीं चाहिए रिश्ता, तो फिर आप फिर अकेले पड़ जाओगे, या फिर मूव ऑन करके आपको ये पार्टनर से बेहतर ही इंसान मिलेगा और वहां पर आपको धोखे नहीं मिलेंगे, इसकी भी कोई गारंटी नहीं होती है। तो सोच समझकर आपको कदम उठाना है कि किस इंसान के ऊपर विश्वास रखें। और ज्यादा करके मैंने देखा है जिनको धोखे मिलते हैं ना, वो किसी के ऊपर बाद में विश्वास नहीं रखते, फिर वो एक जैसे समझते हैं कि उसने मुझे धोखा दिया था, ये भी मुझे धोखा देगा या ये भी मुझे धोखा देगी, ये मन में बैठ जाता है आपके। तो ये ना करें, आप समझ सकते हैं जिसके साथ आपका कनेक्शन होना है या जिसके साथ आपकी तकदीर में भगवान ने ऑलरेडी नाम लिखा है, उसी के साथ आपका रिश्ता जुड़ेगा। Bottom of the deck, broken, I feel shattered about this situation. Person अभी कहीं ना कहीं टूट चुके हैं। ब्रोकन मतलब टूट चुके हैं। पर्सन का ऐसा लगता है ना कि गलती हो गई, सब कुछ जैसे कि खत्म हो गया, पर्सन की जिंदगी में खुशी थी आपकी वजह से, वो उन्होंने खुद खत्म कर दी है क्योंकि रिश्ता तोड़ा आपसे, आपको दुख दर्द देकर ये चले गए। हो सकता है कि आपकी मजबूरी है, आप एक डिवोर्सी हो और डिवोर्स देने के बाद क्या हालत होती है इंसान की। तो ऐसे में अगर आप सिंगल हैं डिवोर्स लेने के बाद और इस पर्सन के ऊपर विश्वास रखा कि कम से कम ये पर्सन आपका दिल नहीं तोड़ेंगे, तो इन्होंने भी अगर आपका दिल तोड़ा है तो ये मुझे लगता है कि बहुत ही पेनफुल सिचुएशन हो सकता है आपके लिए, आपके पार्टनर के लिए, जो कि मुझे यहाँ पर थोड़ा सा लगता है ना कि पर्सन का भी दिल टूटा है अगर उन्होंने आपका दिल तोड़ा है। ब्रोकन पर्सन है, दर्द महसूस कर रहे हैं पर्सन कहीं ना कहीं आज पेनफुल एनर्जी में है। और ये जो कार्ड्स मुझे कहते हैं ना नेक्स्ट, जैसे कि फाइव डेज की एनर्जी में अगर देखा जाए तो कुछ पॉजिटिव चीजें आपकी जिंदगी में आती हुई मुझे फील होती है। जैसे कि पर्सन अपनी मिस्टेक्स को रियलाइज करके आपकी तरफ आना चाहते हैं, पर्सन आपके साथ डिस्कस करना चाहते हैं बातें, पर्सन ने कुछ बातें आपसे छुपाई हैं, सीक्रेट्स, तो वो बताना चाहते हैं। आने वाले पांच दिन में हो सकता है। मिस्ड अपॉर्चुनिटी, यानी कि पर्सन ने अगर सही समय पर सही डिसीजन नहीं लिया था या आपका साथ छोड़ा था तो अभी वो आपका साथ देना चाहते। टाइम की कदर हो रही है पर्सन को, मतलब जल्दी जल्दी करना है, अभी नहीं रुकना है, अभी लेट नहीं करना है, अभी देरी नहीं करनी है, जल्दी से आपके साथ पैचअप करना है, जल्दी से आपके साथ रिश्ता ठीक करना है, ये वो सोच रहे हैं। कहीं ना कहीं उनको अपनी गलती का एहसास या जो भी उन्होंने गलत आपके साथ किया उसका एहसास होकर वो नई शुरुआत भी आपके साथ करना चाहते हैं, क्योंकि पर्सन टूट चुके हैं। ये आपको नेक्स्ट फाइव डेज के लिए एनर्जी है। इस कार्ड से हम भी देखेंगे कि आगे आपके पर्सन की एनर्जी में क्या बदलाव आएगा। नेक्स्ट फाइव डेज प्लीज अपने पार्टनर का नाम जरूर लीजिए कार्ड्स को शफल करते वक्त। एंजल्स मुझे प्लीज गाइड करें, एंजल्स एंड universe मुझे प्लीज गाइड करें, मुझे बताएं जितने भी व्यूअर्स अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं उनके पर्सन की नेक्स्ट फाइव डेज की एनर्जी क्या हो सकती है। एंजल्स मुझे प्लीज बताएं, एंजल्स एंड universe मुझे प्लीज बताएं।
next 5 days मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की करंट एनर्जी और next 5 days future energy क्या होगी। यहाँ पर दो कार्ड्स आए हैं, तीन कार्ड्स आए हैं। सबसे पहला जो है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, उसके बाद यहाँ पर नाइन ऑफ वॉन्ड्स और फोर ऑफ सोर्ड्स। यानी कि पर्सन ने दिल आपका तोड़ा तो कहीं ना कहीं अभी वो डर रहे हैं। आपका साथ अगर छोड़ा है तो अभी वो डर उनको सता रहा है कि आप मूव ऑन जरूर करोगे, आप नहीं रुकोगे। जैसे यहाँ पर टाइम का कार्ड आया है कि वक्त बहुत जा रहा, जा रहा है, या पर्सन ने दूरी अगर बनाई है तो बहुत टाइम से बनाई है, जो कि आपके लिए आंसर, जैसे कि आपने सोच लिया इसका आंसर नो कि वो नहीं आना चाहते, आपने मन ही मन में सोच लिया कि अगर इतना टाइम हो गया मतलब पर्सन नहीं आना चाहते, एक तो उन्होंने मुझे चीट किया है या उन्होंने मुझे छोड़ दिया है। तो आपको अपने बारे में सोच रहे हैं आप, ऐसा उनको फील होता है कि बहुत टाइम हो गया और आप नहीं रुकोगे या फिर उनको वापस एक्सेप्ट नहीं करोगे। यहाँ पर आपका टेंशन डिप्रेशन दिखाई देता है और पर्सन का भी कहीं ना कहीं ओवर थिंकिंग टेंशन डिप्रेशन भी मुझे दिखाई देता है। अकेलापन है दोनों तरफ से। हो सकता है कि किसी के लिए पर्सन ने आपको छोड़ा था, फिर भी अभी पर्सन अकेला फील कर रहे हैं। हो सकता है कि जिसके लिए उन्होंने आपको छोड़ा था उसी ने उनको छोड़ दिया, ये यहाँ पर मुझे नजर आते हैं। पर्सन आपको हासिल भी करना चाहते हैं, पर्सन आपके साथ रिश्ता ठीक करना चाहते हैं, सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, और किसी की मदद लेकर ये पर्सन आपकी जिंदगी में वापस आते हुए नजर आते हैं। ये पर्सन आपको पाना चाहते हैं, आपके साथ न्यू बिगिनिंग भी करना चाहते हैं। आ, ये पर्सन मुझे ऐसा लगता है ना कि आपको हर खुशी अभी देना चाहते हैं। अभी तक अगर इग्नोर कर रहे थे, सिर्फ दुखी कर रहे थे, तो अभी वो आपको कैसे खुश करें उसके बारे में सोचकर बहुत परेशान हो रहे हैं। और इनको ये भी डर लगता है, दोनों कार्ड्स में ये दिखाई दे, डर लगता है कि आप उनको एक्सेप्ट करोगे या नहीं। आना तो चाहते हैं लेकिन फिर भी उनको रिजेक्शन का डर है। ऐसा भी हो सकता है ना कि आप उनको ले ही नहीं वापस जिंदगी में, अगर आपका विश्वास तोड़ा है तो हो सकता है कि आप उनको एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे, या अगर एक्सेप्ट करेंगे तो, तो कुछ गारंटी तो होनी चाहिए कि पर्सन वापस यही नहीं रिपीट करेंगे। ये भी मुझे यहाँ पर लगता है। तो मुझे ओवरऑल एनर्जी में यही दिखाई देता है। ऑलरेडी थर्ड पर्सन, अ, यहाँ पर मुझे दिखाई देता है, third party की तरफ गए थे जरूर, third party ने इनको ब्लॉक करके रखा था, third party ने अपनी तरफ और आपकी तरफ ना जाए ये करके रखा था, block situation, third party situation दिखाई देता है। जरूर ये किसी की तरफ गए थे या मैरिड हो सकते हैं, मैरिड है और आप third party हो सकते हो, यानी कि शादीशुदा इंसान से आप प्यार कर रहे हो और इंतजार कर रहे हो, ये हो सकता है। या फिर आप डिवोर्सी हो लेकिन कहीं ना कहीं अटके हुए हो पास्ट रिलेशनशिप में, डिवोर्स हुआ है लेकिन फिर भी आपके कॉन्टेक्ट्स बने हुए हैं पार्टनर के साथ पास्ट वाले, और आगे आप नहीं मूव ऑन कर सकते, ये मुझे लगता है। या फिर आपको डिवोर्स आप लेना चाहते हैं लेकिन आपके पार्टनर आपको डिवोर्स नहीं दे रहे, ये भी एनर्जी यहाँ पर नजर आती है।
डेविल का कार्ड ना ये भी लगता है कि जैसे कि पर्सन को बहुत दिक्कत हो रही है, बहुत प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, मतलब इन्होंने आपका दिल तोड़ा ना, तो इस चीज का उनको टेंशन भी हो रहा है। कहीं ना कहीं इस पर्सन ने कभी ना कभार इस पर्सन ने प्यार तो किया था आपसे, तो इसे भुलाना बहुत मुश्किल है और इसकी वजह से एडिक्शन भी दिखाई देता है। जैसे कि बहुत स्मोकिंग करते हैं आपके पार्टनर या ड्रिंक्स करते हैं, तो ये मुझे एडिक्शन को भी ये कार्ड दर्शाता है। यहाँ पर अगर आप दोनों सिंगल हैं तो मुझे यहाँ पर लगता है कि फैमिली नहीं मान रही है, उनके घर में कोई नहीं मान रहा है इस रिश्ते को, और आपके पार्टनर की जबरदस्ती किसी और की और की तरफ और की साथ उनकी शादी फिक्स की गई है, ये भी मुझे यहाँ पर लगता है। जैसे कि आपके पार्टनर नहीं चाहते किसी और के साथ शादी करें, वो आपके साथ ही करना चाहते, लेकिन फैमिली नहीं दे रही उनको लव मैरिज करने के लिए और उनकी शादी जबरदस्ती फिक्स की है या जबरदस्ती कुछ ना कुछ करके। ये ब्लैक मैजिक का भी कार्ड है, ब्लैक मैजिक स्पेल वर्क का भी कार्ड है, तो ऐसा कुछ करके आपके पार्टनर को आपसे अलग करने की कोशिश की है। जैसे हम कहते हैं ना कि ब्लैक मैजिक, स्पेल वर्क, वशीकरण, बहुत सारी चीजें हैं जो की जाती हैं उस वक्त के लिए पर्सन का माइंड चेंज करने के लिए। तो अगर आपके पार्टनर का माइंड अगर चेंज किया है कि वो आपकी तरफ ना जाए, हो सकता है कि वो सिंगल है, आप डिवोर्सी हैं और उनको इनकार है इस रिश्ते से कि हमको डिवोर्सी से रिश्ता नहीं चाहिए, तो हो सकता है कि इनको खींचकर आपसे अलग करने की कोशिश की है, जरूर की है, क्योंकि यहाँ पर वही एनर्जी क्वीन ऑफ वॉन्ड्स मुझे कहने की कोशिश करता है कि कोई बुरी तरीके से नहीं चाहता कि ये रिश्ता बने और टूटे, ऐसा कुछ ना कुछ किया हुआ है कि आपका रिश्ता आपके पार्टनर के साथ जल्दी से जल्दी टूट जाए और आपके पार्टनर आपकी तरफ कभी ना आए, ऐसे किसी ने कुछ बंदोबस्त करके रखा हुआ नजर आता है मुझे। फिर भी यहाँ पर न्यू बिगिनिंग तो है, यानी कि जैसे है ना कि इंसान कुछ भी करे लेकिन आखिर में भगवान के हाथ में ही होता है कौन सा रिश्ता उनको जोड़ना है, कौन सा रिश्ता उनको खत्म करना है। इंसान आपको कुछ भी कह सकता है कि रिश्ता जुड़ेगा, रिश्ता खत्म होगा, लेकिन फिर भी उसके ऊपर पावर है। इंसान के हाथ में पावर नहीं होती है, भगवान के, universe के हाथ में पावर है कि वो कुछ भी कर सकता है। एक सेकंड में रिश्ता जोड़ भी सकता है, एक सेकंड में रिश्ता तोड़ भी सकता है। तो यहाँ पर अगर किसी ने नेगेटिविटी फैलाई है आपके रिश्ते में और आपके पार्टनर को अलग किया था, फिर भी भगवान चाहते हैं, universe चाहते हैं कि ये पर्सन आपके पास आए और दोनों का रिश्ता फिर से जुड़े। ये मुझे यहाँ पर नजर आता है। और ये जो ऊपर वाले कार्ड्स हैं ना, पर्सन ने आपका साथ छोड़ा, पर्सन जैसे कि कुछ आपसे छुपाया या पर्सन जैसे कि आपको आपके साथ अच्छा बर्ताव नहीं करते थे, ये भी नेगेटिव एनर्जीज के हो सकते हैं क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव एनर्जीज आई। तो किसी ने ऐसे करवाया था कि इसकी वजह से पर्सन बिहेव कर रहे थे, नेगेटिविटी नेगेटिविटी आपको महसूस हो रही थी पर्सन की आंखों में, पर्सन के बर्ताव में, कि अच्छे से बात नहीं करते हैं, गाली गलौज देते हैं या फिर आपका डिसरिस्पेक्ट करते हैं, मिसबिहेव करते हैं। ये आपने देखा होगा कि पर्सन ऐसे तो नहीं थे, बिल्कुल शैतान जैसे हो गए थे या हो गई थी। तो कहीं ना कहीं ये सब ब्लैक मैजिक इविल पावर ही मुझे दिखाई देता है। लेकिन सन का कार्ड ये कहकर गया कि पर्सन लौट कर आपकी जिंदगी में जरूर आना चाहते हैं और सिक्स ऑफ वॉन्ड्स भी यही कहता है, पॉजिटिव कार्ड है कि पर्सन के दिल में मोहब्बत है आपको लेकर और वो आपको हासिल करना चाहते हैं, विक्ट्री पाना चाहते हैं, आपको जीतना चाहते हैं, आपका दिल जीतना चाहते हैं, फिर से आपकी जिंदगी में जगह बनाना चाहते हैं। देखिए व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड आ गया। व्हील ऑफ फॉर्चून यानी कि टाइम बदल रहा है, वक्त का पहिया घूमेगा, जो चीजें आपकी नसीब में लिखी है और किसी ने छीनने की कोशिश की है तो वो भी मुझे लगता है कि ठीक हो रही है। अच्छी अच्छी चीजें आपकी जिंदगी में हो रही है, अच्छा बदलाव आ रहा है आपकी जिंदगी में। ओवरऑल एनर्जी अगर देखी जाए, यहाँ पर दो कार्ड्स मेजर अरकाना से पॉजिटिव वक्त आपकी जिंदगी में आ रहा है और सारे सपने सच होते हुए नजर आते हैं। अभी तक आप रुके हैं पर्सन के लिए, तो मुझे लगता है कि आपने जल्दबाजी में अगर कोई कदम नहीं उठाया मूव ऑन करने का और आप वेट कर रहे हैं, तो नेक्स्ट फाइव डेज, ज्यादा से ज्यादा टेन डेज में ये पर्सन आपको कॉल मैसेज कर सकते हैं, आपसे मिलने के लिए आ सकते हैं। और मुझे यहाँ पर कुछ ना कुछ मूवमेंट भी दिखाई देता है पर्सन की तरफ से कि ये अचानक आपसे मिलने आ सकते हैं, सॉरी कह सकते हैं या फिर सरप्राइज आपको दे, दे सकते हैं या अपना घर छोड़ के आ सकते हैं, क्योंकि नेगेटिव एनर्जी उनको महसूस हो रही है अपने घर में, अपने खुद के घर में और खुद के लोगों से इनकी नहीं बनती है, ऐसा मुझे लगता है। ये नेगेटिव एनर्जीज की वजह से है कि वो अपने घर में ही लड़ाई करते हैं। हो सकता है अपने पेरेंट्स के साथ लड़ते हैं या अपने भाई बहन के साथ लड़ाई करते हैं, ये भी हो सकता है क्योंकि उन्होंने खुद नेगेटिव एनर्जी क्रिएट की है। तो ये इंसान अगर नेगेटिव हो जाएगा तो हर किसी के साथ बर्ताव ऐसा ही रहेगा। उनको घुटन सी होने लगी है और ज्यादा टाइम वो पर्सन वहां पर नहीं रह सकते। Two of swords, star, six of pentacles, strength, queen of cups, टावर। तो यहाँ पर अगर पर्सन का रिश्ता कहीं और कर दिया है उनके घर के लोगों ने, तो यहाँ पर मुझे लगता है कि वो मंगनी हुई है उनकी, आपके पार्टनर की, या शादी फिक्स हुई है, तो उसे तोड़ते हुए नजर आते हैं आपके पर्सन, आपके पार्टनर, वो शादी तोड़कर आपकी तरफ आना चाहते हैं, ये मुझे यहाँ पर लगता है। अगर शादी फिक्स हुई है या मंगनी हुई है तो ये नहीं करेंगे उनके साथ शादी, और शादी जबरदस्ती हो जाती है तो आगे जाकर उनका डिवोर्स होगा, ये यहाँ पर लगता है मुझे। या किसी का अगर डिवोर्स हुआ है तो फिर से रिश्ता जुड़ते हुए नजर आते हैं। पर्सन आपको, आपके प्यार को समझ रहे हैं, स्टार की एनर्जी है। और अभी तक अगर ये कुछ भी डिसीजन नहीं था इस पर्सन का, कॉल मैसेजेस नहीं था, ब्लॉक सिचुएशन, तो ये ठीक करना चाहते हैं। स्ट्रेंथ का कार्ड और मुझे क्वीन ऑफ कप्स ये कहता है कि अभी तक ये पर्सन एक्सप्रेस नहीं कर रहे थे कि मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकता या नहीं जी सकती, तो वो अभी कहेंगे, अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करेंगे। उतना कॉन्फिडेंस तो है कि वो आपको बताएं, आपके साथ बात करें कि सच में वो आपको चाहते हैं, सच में आपको लेकर सीरियस है, ये सब बातें आपसे करना चाहते हैं, सॉर्ट आउट करना चाहते हैं चीजें, बैठकर बात करना चाहते हैं। एटलीस्ट वो अपने, अपनी जो दिल में बातें उन्होंने छुपा कर रखी है या बोझ जैसा लगता है ना, अब बहुत सारी चीजें जमा हो जाती हैं अपने दिल में कि मुझे कहना है, कहना है, फिर उसका जो भी अंजाम होगा ठीक है, लेकिन एटलीस्ट मुझे कहना तो है। कल अगर मैं रहूं ना रहूं इस दुनिया में, लेकिन मेरे को कहनी है मेरे दिल की बात। ऐसी उनकी सिचुएशन है कि वो कहना चाहते हैं, आपको एक्सप्रेस करना चाहते हैं कुछ यहाँ पर बातें, और जरूर करेंगे। पर्सन का डिसीजन होते हुए नजर आता है। और अगर इनकी, जैसे मैंने कहा ना, स्ट्रांगली मुझे लगता है मंगनी टूटते हुए नजर आती है, किसी, किसी की शादी टूटती हुई नजर आती है, third party अगर है तो, क्योंकि यहाँ पर डेविल का कार्ड है। और अगर आपके पार्टनर कार्मिक रिलेशनशिप में है तो वो भी छोड़कर आपकी तरफ आते हुए मुझे फील होता है। Bottom of the deck nine of cups, यानी कि पर्सन अभी भी आपका ही इंतजार कर रहे हैं और उनको उम्मीद है कि आप उनका वेट करोगे। आप देख सकते हैं ब्यूटीफुल कार्ड है नाइन ऑफ कप्स, कि पर्सन को उम्मीद है कि आप उनका साथ नहीं छोड़ोगे, पर्सन को उम्मीद है कि आप मूव ऑन नहीं करोगे, और वो जल्द से जल्द, ऐसा मुझे लगता है कि पांच दिन की एनर्जी हमने देखी है, तो ये पर्सन आपकी तरफ आने का मुझे यहाँ पर चांसेस बहुत ज्यादा दिखाई देते हैं। लकी नंबर्स की बात करेंगे, नौ नंबर छह नंबर लकी है, नाइन नाइन दो बार आ चुका है, नौ नौ आपको जरूर क्लेम करना चाहिए। उसके बाद उन्नीस नंबर दस नंबर पॉजिटिव है, सत्रह नंबर आपके लिए लकी है, आठ नंबर लकी है। उसके बाद तेरह नंबर या फिर चार नंबर को भी क्लेम कर सकते हैं, पॉजिटिव है। छह नंबर यहाँ पर है, तो छह नंबर के दो कार्ड्स, नौ नंबर के दो कार्ड्स, ये आपको जरूर क्लेम करना चाहिए। राशि की अगर बात करें तो जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन राशि, तुला राशि और कुंभ राशि।
उसके बाद एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि और धनु राशि, कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि और टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, मकर राशि, वृषभ राशि और कन्या राशि, जिसमें कि स्ट्रांगली लीवो यानी कि सिंह राशि बहुत स्ट्रांग है, यहाँ पर दो बार आ चुकी है। सिंह राशि आपकी, आपके पार्टनर की हो सकती है। तो आज के रीडिंग में इतना ही। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.